काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये जो 40 प्रश्न है ये पूरे संस्कृत का निचोड़ प्रश्न है, काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है। आप लोग प्रश्न देख के ही अंदाजा लगा सकते हैं। पहला प्रश्न यहाँ पे देखिए, पाटलिपुत्र किस प्रांत की राजधानी है? यहाँ पे बताना है कि जो पाटलिपुत्र है वो किस प्रांत की राजधानी है। यहाँ पे प्रांत का मतलब क्या होता है? राज्य, यानी पाटलिपुत्र किस राज्य की राजधानी है। ए ऑप्शन है यहाँ पे उड़ीसा, बी ऑप्शन है यहाँ पे बिहार, सी ऑप्शन है यहाँ पे उत्तर प्रदेश, डी ऑप्शन है यहाँ पे मध्य प्रदेश। तो पाटलिपुत्र किस प्रांत की राजधानी है? तो बिहार की राजधानी है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। पाटलिपुत्र का नया नाम क्या है? पटना है, ये भी आपको साथ में याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे दो नंबर देखिए, शरीर का सबसे बड़ा शत्रु कौन है? यहाँ पे बताना है कि शरीर का सबसे बड़ा शत्रु कौन है। ए ऑप्शन है क्षमा, बी ऑप्शन है आलस्य, सी ऑप्शन है क्रोध, डी ऑप्शन है लोभ। तो यहाँ पे बताना है कि शरीर का सबसे बड़ा शत्रु कौन है। तो शरीर का सबसे बड़ा शत्रु कौन है? आलस्य है, यानी आलस है। क्या हो जाएगा यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आलस होता है वो शरीर का सबसे बड़ा शत्रु होता है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। शुरू से अंत तक देखिएगा, एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पे देखिए तीन नंबर प्रश्न, जनक की सभा में कौन रहती थी? यहाँ पे बताना है कि जो जनक की सभा थी उसमें कौन रहती थी। ए ऑप्शन है सुलभा, बी ऑप्शन है गर्गी, सी ऑप्शन है मैत्रेयी, डी ऑप्शन है यमी। तो यहाँ पे बताना है कि जनक की सभा में कौन रहती थी। तो जनक की सभा में कौन रहती थी? गर्गी रहती थी, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे देखिए चार नंबर प्रश्न, चार नंबर प्रश्न है, मनुष्य का गुण दोष किससे निर्धारित होता है? जो मनुष्य का गुण होता है और दोष होता है उसका निर्धारण किससे होता है, यहाँ पे बताना है। ए ऑप्शन है संस्कार से, बी ऑप्शन है घर से, सी ऑप्शन है पढ़ने से, डी ऑप्शन है व्यवहार से। तो यहाँ पे देखिए जो मनुष्य का गुण और दोष है वो किससे निर्धारित होता है? तो संस्कारों से निर्धारित होता है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा संस्कार, यहाँ पे क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पांच नंबर, राम प्रवेश ने स्नातक परीक्षा में कौन सा स्थान प्राप्त किया? जो राम प्रवेश थे वो स्नातक परीक्षा में कौन से स्थान प्राप्त किए? ए ऑप्शन है उच्च स्थान, बी ऑप्शन है निम्न स्थान, सी ऑप्शन है प्रथम स्थान, डी ऑप्शन है द्वितीय स्थान। तो राम प्रवेश ने स्नातक परीक्षा में कौन सा स्थान प्राप्त किया था? तो उन्होंने प्रथम स्थान प्राप्त किया था, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छह नंबर।
छह नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, बिहार प्रांत का दुर्गमय प्राय गांव कौन सा है? यहाँ पे बताना है कि बिहार प्रांत का दुर्गम में प्राय गांव कौन सा है। ए ऑप्शन है जीव जीवराख टोला, बी ऑप्शन है यहाँ पे बसावन टोला, सी ऑप्शन है यहाँ पे भीखन टोला, डी ऑप्शन है यहाँ पे हरिजन टोला। तो बिहार प्रांत का दुर्गम में प्राय गांव कौन सा है? तो भीखन टोला है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सात नंबर, सात नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है बोर्ड एग्जाम के दृष्टिकोण से। यहाँ पे है मेगास्थनीज किसके समय में पटना आया था? जो मेगास्थनीज था वो किसके समय में पटना आया था? ए ऑप्शन है अशोक के समय में, बी ऑप्शन है मुगल के समय में, सी ऑप्शन है चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, डी ऑप्शन है अंग्रेजों के समय में। तो यहाँ पे बताना है कि जो मेगास्थनीज था वो किसके शासनकाल में या किसके समय में पटना आया था। तो वो किसके समय में पटना आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में वो पटना आया था, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे आठ नंबर, आठ नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है, जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य क्या होना चाहिए? जो जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? इस प्रश्न में पूछ रहा है कि जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य क्या होना चाहिए। ए ऑप्शन है शांति, बी ऑप्शन है यहाँ पे विश्व कल्याण, सी ऑप्शन है सद्भावना, डी ऑप्शन है ये सभी। तो हमें जीवन का जो श्रेष्ठ लक्ष्य होना चाहिए तो वो क्या होना चाहिए? शांति बना के रखना चाहिए, विश्व के कल्याण के बारे में सोचना चाहिए और हमेशा सद्भावना रखना चाहिए। यानी तीनों यहाँ पे क्या होना चाहिए, जरूरी होना चाहिए। यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये सभी क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे नौ नंबर, नौ नंबर प्रश्न है, गांधी सेतु किस राज्य में स्थित है? गांधी सेतु एक नदी पुल है और ये किस राज्य में स्थित है? ए ऑप्शन है आरा, बी ऑप्शन है सासाराम, सी ऑप्शन है पहाड़पुर, डी ऑप्शन है पाटलिपुत्र। तो यहाँ पे बताना है जो गांधी सेतु है वो कहाँ पे स्थित है। यहाँ पे राज्य नहीं होगा, यहाँ पे कहाँ पे स्थित है। तो जो गांधी सेतु पुल है वो कहाँ पे स्थित है? तो ये पाटलिपुत्र में स्थित है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, पाटलिपुत्र यानी पटना में स्थित है गांधी सेतु। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए दस नंबर, किस पुरुष को मृत्यु आने की जानकारी मिल जाती है? यहाँ पे बताना है कि किस पुरुष को मृत्यु आने की जानकारी मिल जाती है। ए ऑप्शन है साधक को, बी ऑप्शन है असाधक को, सी ऑप्शन है यहाँ पे मूर्ख को, डी ऑप्शन है राजा को। तो यहाँ पे बताना है कि किस पुरुष को मृत्यु आने की जानकारी मिल जाती है। तो जो साधक लोग होते हैं उनको मृत्यु आने की जानकारी मिल जाती है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे ग्यारह नंबर।
ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए, किस देवता का नाम पुरंदर भी है? यहाँ पे बताना है कि किस देवता का नाम पुरंदर भी है। ए ऑप्शन है शिव, बी ऑप्शन है इंद्र, सी ऑप्शन है महावीर, डी ऑप्शन है यहाँ पे सरस्वती। तो यहाँ पे बताना है कि किस देवता का नाम पुरंदर भी है। तो जो इंद्र देवता है उनका नाम पुरंदर भी है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए बारह नंबर प्रश्न है, आलस कथा के रचनाकार कौन है? यहाँ पे बताना है कि जो आलस कथा है उसके लेखक कौन है। ए ऑप्शन है विद्यापति, बी ऑप्शन है सूरदास, सी ऑप्शन है कालिदास, डी ऑप्शन है यहाँ पे तुलसीदास। तो जो आलस कथा के पाठ है उसके रचनाकार कौन है? तो वो विद्यापति हैं, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तेरह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। तेरह नंबर प्रश्न है, अपना नाम रूप छोड़कर नदियां कहाँ मिल जाती हैं? जो अपना नाम रूप छो-, छोड़ देती हैं और नदियां कहाँ पे मिल जाती हैं? ए ऑप्शन है पृथ्वी में, बी ऑप्शन है समुद्र में, सी ऑप्शन है आकाश में, डी ऑप्शन है दूसरी नदी में। तो अपना नाम रूप छोड़कर नदियां कहाँ पे मिल जाती हैं? तो समुद्र में मिल जाती हैं, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चौदह नंबर, चौदह नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है। भीखन टोला गांव के लोग कैसे थे? जो भीखन टोला था उस गांव के लोग यहाँ पे पूछा गया है कि कैसे थे। ए ऑप्शन है धन विहीन, बी ऑप्शन है शिक्षा विहीन, सी ऑप्शन है कठिनाई से जीवन व्यतीत करने वाले, डी ऑप्शन है इनमें से सभी। तो यहाँ पे देखिए जो भीखन टोला के लोग थे वो धन विहीन थे, यानी गरीब थे, उनके पास शिक्षा भी नहीं थे, शिक्षा विहीन भी थे और कठिनाई से अपना जीवन व्यतीत करने वाले लोग थे, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पे इनमें से सभी क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पे संसार में बच्चों का सच्चा रक्षक कौन है? यहाँ पे बताना है कि संसार में बच्चों का सच्चा रक्षक कौन है। ए ऑप्शन है माता, बी ऑप्शन है पिता, सी ऑप्शन है भाई, डी ऑप्शन है बहन। तो यहाँ पे बताना है कि संसार में बच्चों का सच्चा रक्षक कौन होता है। तो संसार में बच्चों का सच्चा रक्षक हमेशा कौन होती है? माता होती है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सोलह नंबर, सोलह नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पे सत्य का मुंह किस पात्र से ढका हुआ है? जो सत्य है उसका मुंह किस पात्र से ढका हुआ है? ए ऑप्शन है हिरण्मय पात्र से, बी ऑप्शन है मृण्मय पात्र से, यहाँ पे सी ऑप्शन है राजतमय पात्र से, यहाँ पे डी ऑप्शन है ताम्रमय पात्र से। तो यहाँ पे बताना है कि सत्य का मुंह किससे ढका हुआ है। तो सत्य का मुंह हिरण्मय पात्र से ढका हुआ है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पे पाटलिपुत्र वैभव में किस शहर का वर्णन है? जो पाटलिपुत्र वैभव पाठ है उसमें किस शहर का वर्णन है? ए ऑप्शन है आरा, बी ऑप्शन है पाटलिपुत्र, सी ऑप्शन है बोधगया, डी ऑप्शन है राजगृह। तो पाटलिपुत्र वैभव में किस शहर का वर्णन है? तो पाटलिपुत्र का वर्णन है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, याज्ञवल्क्य ने अपने आत्म तत्व की शिक्षा किसको दी है, दी थी? यहाँ पे प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। अठारह नंबर की याज्ञवल्क्य ने आत्म तत्व की शिक्षा किसको दी थी? ए ऑप्शन है मैत्रेयी को, बी ऑप्शन है गर्गी को, सी ऑप्शन है सुलभा को, डी ऑप्शन है राजकुमारी को। तो याज्ञवल्क्य ने आत्म तत्व की शिक्षा किसे दिया था? तो मैत्रेयी को दिया था। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। याज्ञवल्क्य की पत्नी का नाम क्या था? तो मैत्रेयी था। ये भी प्रश्न आता है कि याज्ञवल्क्य की पत्नी का नाम क्या था? तो मैत्रेयी था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए, किस देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं? यहाँ पे बताना है कि वह कौन सा देश है जहाँ पे देवता बार बार जन्म लेना चाहते थे, ए चाहते हैं। ए ऑप्शन है भारत, बी ऑप्शन है पाकिस्तान, सी ऑप्शन है नेपाल, डी ऑप्शन है यूनान। तो किस देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते थे, चाहते हैं, तो वो देश कौन है? यहाँ पे भारत है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, देवता लोग क्या गाते हैं? जो देवता लोग हैं वो क्या गाते हैं? ए ऑप्शन है संगीत, बी ऑप्शन है झूमर, सी ऑप्शन है गीत, डी ऑप्शन है मल्हार। तो जो देवता लोग हैं वो क्या गाते हैं? तो वो गीत गाते हैं, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबा लीजिए। सब्सक्राइब करते ही ऐसे एक बेल आइकन आता है उसको आप ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न और इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पे देखिए इक्कीस नंबर, भारतीय संस्कार कुल कितना है? यहाँ पे बताना है कि जो भारतीय संस्कार है वो कुल कितना है। ए ऑप्शन है पंद्रह, बी ऑप्शन है सोलह, सी ऑप्शन है अट्ठारह, डी ऑप्शन है बीस। तो यहाँ पे बताना है कि जो भारतीय संस्कार है वो कुल कितने हैं। तो भारतीय संस्कार कुल कितने हैं? सोलह हैं, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न बाईस नंबर देखिए, घर की लक्ष्मी कौन होती है? यहाँ पे बताना है कि घर की लक्ष्मी कौन होता है। ए ऑप्शन है पुरुष, बी ऑप्शन है स्त्री, सी ऑप्शन है कवि, डी ऑप्शन है बालक। तो यहाँ पे बताना है कि घर की लक्ष्मी कौन होती है। तो जो स्त्री होती है वो घर की लक्ष्मी होती है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तेईस नंबर, तेईस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। स्वामी दयानंद का बचपन का नाम क्या था? यहाँ पे बताना है कि जो स्वामी दयानंद हैं उनके बचपन का नाम क्या था। ए ऑप्शन है शंकर, बी ऑप्शन है मूल शंकर, सी ऑप्शन है शिव शंकर, डी ऑप्शन है उमा शंकर। तो यहाँ पे देखिए जो स्वामी दयानंद थे उनके बचपन का नाम क्या था? तो मूल शंकर था, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चौबीस नंबर, चौबीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए मंदाकिनी वर्णम पाठ के रच, रचयिता कौन है? यहाँ पे बताना है कि जो मंदाकिनी वर्णम पाठ है उसके रचयिता कौन है। ए ऑप्शन है तुलसीदास, बी ऑप्शन है व्यास, सी ऑप्शन है वाल्मीकि, डी ऑप्शन है यहाँ पे कालिदास। प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। चौबीस नंबर मंदाकिनी वर्णम पाठ के रचयिता कौन है? तो ये महर्षि वाल्मीकि हैं, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पच्चीस नंबर प्रश्न है, वीरेश्वर कौन थे? यहाँ पे बताना है कि जो वीरेश्वर थे वो कौन थे। ए ऑप्शन है मिथिला के राजा, बी ऑप्शन है मिथिला के मंत्री, सी ऑप्शन है मिथिला के राजकुमार, डी ऑप्शन है यहाँ पे मिथिला के सेनापति। तो जो वीरेश्वर थे वो कौन थे? तो वीरेश्वर मिथिला के मंत्री थे, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है। प्राचीन संस्कृति की पहचान किससे होती है? जो प्राचीन संस्कृति की पहचान है वो किससे होती है? ए ऑप्शन है धर्म से, बी ऑप्शन है संस्कारों से, सी ऑप्शन है कर्मों से, डी ऑप्शन है सम्मानों से। तो जो प्राचीन संस्कृति है उसकी पहचान किससे होती है? तो संस्कारों से होती है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सत्ताईस नंबर, यहाँ पे देखिए सत्ताईस नंबर प्रश्न है, लक्ष्मी किसको वर्ण करती है? यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि लक्ष्मी किसे वर्ण करती है। ए ऑप्शन है उद्योगी की को, बी ऑप्शन है कामचोर को, सी ऑप्शन है लोभी को, डी ऑप्शन है डाकू को। तो जो लक्ष्मी है किसे वर्ण करती है? तो ना कामचोर को वर्ण करती है, ना लोभी को वर्ण करती है, ना डाकू को वर्ण करती है। तो वर्ण किसे कहते हैं? जो उद्योगी पुरुष होते हैं उनको ये क्या करती हैं, वर्ण करती हैं, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे, अगला प्रश्न देखिए अट्ठाईस नंबर, कर्ण किस देश के राजा थे? जो कर्ण थे वो किस देश के राजा थे? ए ऑप्शन है अंग देश के राजा, बी ऑप्शन है बंग देश के राजा, सी ऑप्शन है मध्य देश के राजा, डी ऑप्शन है मगध के राजा। तो यहाँ पे बताना है कि जो कर्ण थे वो किस देश के राजा थे। तो यहाँ पे जो कर्ण थे वो किस देश के राजा थे? अंग देश के यहाँ पे राजा थे, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे उनतीस नंबर, उनतीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे देखिए पटना का इतिहास कितना साल पुराना है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि यहाँ पे बताना है कि पटना का इतिहास कितना साल पुराना है। ए ऑप्शन है पच्चीस सौ वर्ष, बी ऑप्शन है दो हजार वर्ष, सी ऑप्शन है पंद्रह सौ वर्ष, डी ऑप्शन है यहाँ पे एक हजार वर्ष।
उनतीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि पटना का इतिहास कितना साल पुराना है? तो पटना का इतिहास यहाँ पे 2500 वर्ष पुराना है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए तीस नंबर काफी महत्वपूर्ण है, बाघ कहाँ बैठा था? जो बाघ था वो कहाँ पे बैठा था? ए ऑप्शन है नदी के किनारे, बी ऑप्शन है जंगल में, सी ऑप्शन है तालाब के किनारे, डी ऑप्शन है धान के खेत में। तो यहाँ पे बताना है कि जो बाघ था वो कहाँ पे बैठा था। तीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि बाघ कहाँ पे बैठा था? तो बाघ तालाब के किनारे पे बैठा था, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे इकतीस नंबर, इकतीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे देखिए, मनुष्यों को कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध कौन करता है? यहाँ पे मनुष्यों को कर्तव्य और अकर्तव्य का बोध कौन कराता है? ए ऑप्शन है शास्त्र, बी ऑप्शन है विवेक, सी ऑप्शन है ज्ञान, डी ऑप्शन है यहाँ पे धन। तो मनुष्यों के जो कर्तव्य होते हैं और अकर्तव्य होते हैं उसका बोध यहाँ पे कौन कराता है? तो शास्त्र कराता है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे बत्तीस नंबर, बत्तीस नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण है कि सूर्यपुत्र कौन था। यहाँ पे बताना है कि सूर्यपुत्र कौन था। ए ऑप्शन है भीम, बी ऑप्शन है अर्जुन, सी ऑप्शन है कर्ण, डी ऑप्शन है राम। तो यहाँ पे बताना है कि सूर्यपुत्र कौन था, तो सूर्य सूर्यपुत्र कौन था, कर्ण था, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे तैंतीस नंबर, तैंतीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, स्वामी दयानंद का जन्म किस ग्राम में हुआ था। यहाँ पे बताना है कि जो स्वामी दयानंद थे उनका जन्म किस ग्राम यानी किस गांव में हुआ था। ए ऑप्शन है झंकारा, बी ऑप्शन है यहाँ पे टंकारा, सी ऑप्शन है यहाँ पे लंकारा, डी ऑप्शन है यहाँ पे अंकारा। तो यहाँ पे जो स्वामी दयानंद थे उनका जन्म किस ग्राम में हुआ था, तो टंकारा ग्राम में हुआ था, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चौंतीस नंबर, चौंतीस नंबर प्रश्न देखिए काफी महत्वपूर्ण है, क्षमा किसकी हत्या करता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जो क्षमा है वो किसकी हत्या करता है। ए ऑप्शन है धर्म का, बी ऑप्शन है अर्थ का, सी ऑप्शन है कम काम का, डी ऑप्शन है यहाँ पे क्रोध का। तो यहाँ पे बताना है कि जो क्षमा है वो किसकी हत्या करता है, तो क्षमा हमेशा किसकी हत्या करता है, क्रोध का करता है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे, अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पैंतीस नंबर, कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलता है। ए ऑप्शन है धर्म से, बी ऑप्शन है अर्थ से, बी ऑप्शन है विद्या से, यहाँ पे सी ऑप्शन है, डी ऑप्शन है यहाँ पे क्रोध से। तो कौन ऐसा धन है जिससे संतुष्टि मिलता है, तो विद्या ऐसा धन है जिससे हमें क्या मिलती है, संतुष्टि मिलती है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं छत्तीस नंबर प्रश्न, छत्तीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे किसकी महिमा सर्वत्र गाई जाती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किसकी महिमा सर्वत्र यानी सभी जगहों पर गाई जाती है। ए ऑप्शन है देव की, बी ऑप्शन है भारत की, सी ऑप्शन है यहाँ पे विश्व की, यहाँ पे डी ऑप्शन है पाटलिपुत्र की। तो यहाँ पे बताना है कि किसकी महिमा सभी जगहों पे गाई जाती है। तो जो भारत देश है अपना, उसकी महिमा सारे जगह पे गाई जाती है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सैंतीस नंबर, सैंतीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, हमारी भारतीय धारा कैसी है? ए ऑप्शन है हरी भरी, बी ऑप्शन है ऊंची, सी ऑप्शन है नीची, डी ऑप्शन है विशाल। तो यहाँ पे बताना है कि जो हमारी भारतीय धारा है वो कैसी है। तो हमारी भारतीय धारा कैसी है, विशाल है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे अड़तीस नंबर, अड़तीस नंबर प्रश्न यहाँ पे देखिए, पाटलिपुत्र में किस महान पुरुष का जन्म स्थल है? यहाँ पे बताना है कि पाटलिपुत्र में किस महान पुरुष का जन्म स्थल है। ए ऑप्शन है गुरु नानक, बी ऑप्शन है महावीर, सी ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह, डी ऑप्शन है यहाँ पे भगवान बुद्ध। तो पाटलिपुत्र में किस महान पुरुष का जन्म स्थल है? तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल है, जो सिखों के दसवें गुरु हैं, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे उनतालीस नंबर, उनतालीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे देखिए, करमवीर कौन है? यहाँ पे बताना है कि करमवीर कौन है। ए ऑप्शन है राम प्रवेश राम, बी ऑप्शन है राम नरेश राम, सी ऑप्शन है राम अवधेश राम, डी ऑप्शन है दुखित राम। तो यहाँ पे बताना है कि जो करमवीर है वो कौन है। तो करमवीर कौन है, राम प्रवेश राम है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चालीस नंबर, चालीस नंबर प्रश्न है यहाँ पे देखिए, संस्कारों का मौलिक अर्थ क्या है? यहाँ पे बताना है कि जो संस्कार होते हैं उसके मौलिक अर्थ क्या होते हैं। ए ऑप्शन है समारोह का आयोजन, बी ऑप्शन है यहाँ पे लोगों को सम्मानित करना, यहाँ पे सम्मिलित करना, यहाँ पे सी ऑप्शन है दोष दूर होते हैं तथा गुण का निर्माण होते हैं, डी ऑप्शन है यहाँ पे दान धर्म होता है। यहाँ पे देखिए प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि संस्कारों का मौलिक अर्थ क्या होता है। तो संस्कारों का मौलिक अर्थ होता है दोष दूर होते हैं तथा गुणों का निर्माण होता है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे, अगला प्रश्न है यहाँ पे हो होमवर्क, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। यहाँ पे देखिए होमवर्क प्रश्न है, आलसी पुरुष कितने थे? जो आलसी पुरुष थे वो कितने थे? ए ऑप्शन है दो, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है चार, डी ऑप्शन है पांच। तो यहाँ पे बताना है कि आलसी पुरुष कितने थे। तो जो आलसी पुरुष थे आपको बताना है, जो भी आपको सही कमेंट लगे आपको हमें कमेंट कर देना है। यहाँ पे देखिए वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद एक बेल आइकन आता है उसको ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Take care, bye.